सो हाय गाइस, आप सबके लिए बहुत ही ज़बरदस्त status video लेके आ गए हैं, जैसा आपने स्टार्टिंग में वीडियो को देखा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप ध्यान से देखिएगा, परफेक्टली बताऊंगा कि इस वीडियो को कैसे एडिटिंग करना है और कमाल का ये एडिटिंग है दोस्तों, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे alight motion एप्लीकेशन हम लोग यहाँ से ओपन कर लेते हैं। इसके बाद से आपको करना क्या है, यहाँ पे नीचे में देख सकते हैं एक प्लस का ऑप्शन मिल रहा है, प्लस का ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ से पेन आइकन पे क्लिक कर लेंगे, हज़ार एटी टू थ्री फोर जीरो पे रखेंगे। अगर आपको बिल्कुल Full Screen में चाहिए या अगर आपका फ़ोटो थोड़ा सा कॉर्फ हो रहा है तो आप नाइन सिक्सटीन का रेशियो ले सकते हैं। यहाँ से क्रिएट प्रोजेक्ट पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। इसके बाद से आपको करना है कि यहाँ पे एक फ़ोटो को अपना सेलेक्ट करके लेके आनी है, जो फोटो के ऊपर आप अपना status video बनाना चाहते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं अपना फ़ोटो को लेके आता हूँ। उसके लिए प्लस करेंगे, इमेज एंड वीडियो पे जाएंगे, यहाँ से व्यू ऑल कर लेंगे दोस्तों, तो आपका गैलरी ओपन हो जाता है। और दोस्तों ये वाला एक फ़ोटो है, इस फोटो को मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ से प्लस करेंगे तो ये आपका यहाँ पे ऐड हो जाएगा। इसके बाद से यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, यहाँ से इसको फिल स्क्रीन को क्लिक कर देंगे, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाके यहाँ से इसको थोड़ा सा जूम कर लेंगे, ठीक है। कुछ इस तरीके से जूम हो गया। अब इसमें आपको करना क्या है, यहाँ से बैक कर लेंगे, यहाँ से स्पीड पे जाएंगे और इसको एकदम यहाँ से स्लो कर देंगे, ठीक है। अब इसके बाद से दोस्तों यहाँ पे एक साउंड को आपको लेके आनी है, तो चलिए एक साउंड को लेके आते हैं, प्लस करते हैं, इमेज एंड वीडियो पे जाते हैं और मैं जो वीडियो बनाया हूँ इसी वीडियो को लेके आ जाते हैं। लाने के बाद यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और यहाँ से एक्सेक्ट ऑडियो करेंगे, वीडियो को ऊपर क्लिक करना है, वीडियो को यहाँ से डिलीट कर देना है, सिंपल है। अब इसका नेक्स्ट स्टेप में आपको करना क्या है, गाना को आपको देख लेना है कि कहाँ तक आपका गाना है, ठीक है, वहाँ तक आपको रखना है, बाकी का पार्ट को आपको डिलीट करना है। तो यहाँ पे क्लिक करके इसको ट्रिम टू राइट कर देंगे, ये कट गया, ठीक है। अब ये इतना कुछ हो जाने के बाद अब आपको एकदम आराम से ध्यान से आपसे देखना है, ठीक है। यहाँ से आपको गाना को सुनना है, गाना को सुन लेने के बाद कहीं आप चाहें तो लिरिक्स को लिख सकते हैं ताकि आपको बार-बार देखना नहीं पड़े, आपको याद रहेगा, ठीक है। आप देख देख के लिख लिख लेंगे। तो उसके लिए आपको एक मार्क लगाना होता है दोस्तों, ठीक है। यहाँ से वीडियो को प्ले करेंगे और ये है मार्क का ऑप्शन। मान लीजिए पहला लिरिक्स आपका यहाँ तक आ रहा है वन पॉइंट जीरो नाइन, तो एक यहाँ पे मार्क लगा देंगे। एक दूसरा आ रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे एक मार्क लगा देंगे। तो देखिए यहाँ पे एक मार्क लग गया, मतलब ये इससे ये पता चल रहा है कि यहाँ तक पहला लिरिक्स है, इसके बाद से यहाँ तक दूसरा लिरिक्स है, ठीक है। तो आपको समझने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है। चलिए मैं अपना गाना को सुन लेता हूँ, उसके बाद से अपना मार्क को लगा देता हूँ। दोस्तों मैंने अपना सॉन्ग को सुन लिया है, उसके बाद से यहाँ पे मार्क्स मार्क को हम लोग यहाँ पे लगा दिए हैं दोस्तों, ठीक है। अब यहाँ पे लिखना है जरा ठहरो जरा बैठो, जरा ठहरो लिखना है, प्लस करेंगे, यहाँ पे टेक्स्ट पे जाएंगे और यहाँ पे लिख देंगे जरा ठहरो, ठीक है, जरा ठहरो लिख देते हैं यहाँ से।
ठहरो, यहाँ पे एच होगा, यहाँ पे ठहरो लिख देते हैं, ज़रा ठहरो, एक स्पेस दे देते हैं। उसके बाद से यहाँ पे दोस्तों कलर पे जाते हैं, कलर पे जाके वाइट को चूज़ कर लेते हैं, एटीन पी टी पे जाएंगे। इसके बाद से इसको थोड़ा सा इस तरह कर करके बढ़ा देंगे, थोड़ा सा यहाँ से इंक्रीज रखेंगे। आप यहाँ पे ये वाला को ऑप्शन को लाइनिंग को क्लिक करेंगे दो बार तो ये बीचों बीच में आ जाएगा। रोबोटो रेगुलर पे क्लिक करना है और ये वाला ऑप्शन को चूज़ कर लेना है, ये वाले टेक्स्ट को, ठीक है। ये वाला टेक्स्ट को चूज़ करके यहाँ से ओके कर देना है। अब आपको देखना है ये टेक्स्ट पहले लिरिक्स मेरा यहाँ तक है तो यहाँ तक रखना है, बाकी का आप लोग ट्रिम कर देंगे, ठीक है। अब देखिए ध्यान से यहाँ पे क्लिक करना है, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाके इसको मूव करके ऊपर में यहाँ पे, यहाँ पे आपको लेके आनी है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे इसको रख देनी है, ठीक है। अब इसके बाद से आपको करना क्या है, यहाँ से बैक करना है, यहाँ पे बॉर्डर एंड शैडो पे जाना है। ये ऊपर से थर्ड वाला ऑप्शन को क्लिक करेंगे, यहाँ से इसको शैडो को ऑन कर देंगे और देख सकते हैं कुछ इस तरीके से ही ये यहाँ पे फोर में आपको दिख रहा है, तो इसको आपको वन में रखना है और यहाँ से ये वाला ब्लैक ही रहेगा तो ज़्यादा बेटर लगेगा, ठीक है। तो इसको ब्लैक ही रखते हैं, यहाँ से बैक कर लेते हैं। अब इसको थोड़ा सा आपको दोस्तों जूम कर लेना है ताकि आपका टेक्स्ट जो है थोड़ा सा बड़ा लगे और अच्छा लगे, ठीक है। अब इसमें हम लोग एनिमेशन सीखेंगे लगाना, तो इफेक्ट पे जाते हैं, ऐड इफेक्ट पे जाते हैं, यहाँ से आपको टेक्स्ट वाले ऑप्शन पे जाना है, टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म को यूज़ करना है, यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पे देख सकते हैं ये यहाँ पे टेक्स्ट का शुरू शुरू में रहेंगे, यहाँ पे एक प्लस कर देंगे, टेक्स्ट का लास्ट में आएंगे, यहाँ पे एक प्लस करेंगे, ठीक है। और टेक्स्ट का लास्ट में आने के बाद ये जो स्टार्ट है इसको आपको बढ़ा लेना है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे पूरा का पूरा आप हंड्रेड कर देंगे यहाँ पे, ठीक है। ये हंड्रेड हो गया। अब इसके बाद से आपको नीचे आनी है, फेस आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है फेस, इसको भी कुछ छेड़छाड़ नहीं करना है। यहाँ पे कंपोनेंट का ऑप्शन मिल रहा है और लेटर का ऑप्शन मिल रहा है, तो यहाँ पे आके आपको कंपोनेंट पे क्लिक करना है, वाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसको माइनस में लेके जाना है टू नाइन्टी एट, ठीक है। टू नाइन्टी एट में रखा था, आप three two nine two ninety eight के जगह पे आप थ्री हंड्रेड पूरा का पूरा रख सकते हैं, ठीक है। एंगल को कोई भी छेड़छाड़ नहीं करना है। नीचे में आएंगे, नीचे में आएंगे, अल्फ़ा को थोड़ा सा आपको इंक्रीज़ कर देना है और इस तरीके से हो रहा है, देखिए कितना कमाल का लग रहा है। थोड़ा सा और नीचे आएंगे, ईज इन को पूरा यहाँ पे माइनस में करना है, ईज आउट को इधर प्लस में कर देना है, ठीक है। तो अब ये देखेंगे तो टेक्स्ट आपका कुछ इस तरीके से स्मूथली आएगा। एक बार मैं प्ले करूँ तो देखिए कितना अच्छा स्मूथली आ रहा है, लेकिन थोड़ा सा इसमें आपको प्रॉब्लम है, वो मैं आपको बता देता हूँ कि क्या है। वो है फेज़। फेज़ को आपको यूज़ करना है दोस्तों यहाँ पे। कहाँ गया फेज़, हाँ ठीक है, फेज़ यहाँ पे आपको मिल रहा है।
ठीक है, फेस पे क्लिक करना है, यहाँ पे एक शुरू में प्लस करना है और एक लास्ट में प्लस करना है, ठीक है। ठीक है दोस्तों, अब इसके बाद से इसको फेस को माइनस में लेके जाना है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपको माइनस में लेके जाना है, तो देख सकते हैं इतना आप माइनस में लेके जाएंगे, देखिए जितना मैं कर रहा हूँ, ठीक है। अब दोस्तों इरेज इन इरेज आउट को करने के बाद ये ओवरलैप का ऑप्शन मिल रहा है, इसको 293 के हिसाब से आपको रख देना है, ठीक है। 293 यहाँ पे रख देंगे, ठीक है। ठीक है दोस्तों, तो अब ये कंप्लीट हो जाने के बाद यहाँ से हम लोग बैक कर लेते हैं। दोस्तों इसके बाद क्या करना है, टेक्स्ट पे क्लिक करना है, इफेक्ट पे जाना है, ऐड इफेक्ट पे जाना है, प्रोड्यूसर पे जाना है, यहाँ से Striples को क्लिक करना है, स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक कर लेना है, ठीक है। Striples पे क्लिक कर लेने के बाद सबसे पहले काउंट का एक ऑप्शन मिल जाता है, तो काउंट यहाँ पे आपको 4 के करीब में रखना है, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पे 4 रखना है काउंट में, हो जाए यार, हाँ ठीक है, 4 हो गया। विड्थ वाले ऑप्शन पे जाने के बाद इधर 0.50 जो आप देख रहे हैं इसको 0.50 ही रखेंगे। एंगल पे आपको इसके नीचे आ जाना है, एंगल पे क्लिक करना है। एंगल पे क्लिक कर लेने के बाद इसको कम करना है दोस्तों, यहाँ से 0 रख देंगे आप पूरा। उसके बाद से फेस का ऑप्शन मिलता है, फेस पे क्लिक करना है, टेक्स्ट का शुरू में एक प्लस करना है और उसके बाद से टेक्स्ट का लास्ट में एक प्लस करना है दोस्तों, यहाँ पे एक प्लस कर देना है। इसके बाद से इसको बढ़ाना है आपको, देख सकते हैं इतना जैसे मैं बता रहा हूँ आपको, ये 3 के हिसाब से 3 के करीब में आपको रख देना है। तो ये अगर आप वीडियो अब इतना देर देखेंगे तो कुछ इस तरीके से वीडियो प्ले हो रहा है, बहुत ही कमाल का लग रहा है। और नीचे आनी है, ये जो आप देख रहे हैं दोस्तों यहाँ पे कलर, कलर पे क्लिक करना है। यहाँ से आप मान लीजिए रेड रखना चाहते हैं तो रेड पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करके इसको पूरा फुल रेड करने के लिए फुल रेड यहाँ पे कर देंगे, ठीक है। उसके बाद से थोड़ा सा और नीचे आएंगे, यहाँ पे स्मूथिंग का ऑप्शन मिल रहा है, थोड़ा सा स्मूथिंग को थोड़ा सा आप बढ़ा देंगे, ठीक है। तो यहाँ से लगभग आप सेवेंटी, सेवेंटी के करीब में रखना है बस। अब आपका काम यहाँ पे कंप्लीट हो गया। ये पहला लिरिक्स आपका कंप्लीट हो गया। सेकंड लिरिक्स के लिए यहाँ पे क्लिक करना है, यहाँ से इसको कॉपी कर लेना है और यहीं पे आके इसको पेस्ट करना है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक पेस्ट में किया। अब ज़रा ठहरो ज़रा बैठो लिखना है तो इस पर क्लिक करके यहाँ पे बैठो लिख देना है, ठीक है। ज़रा लिखा हुआ है, यहाँ पे बैठो हम लिख देते हैं, हो गया। यहाँ से ओके करना है। अब ये देख, देखेंगे तो ऑटोमेटिकली टेक्स्ट ये सारा कुछ इसमें कंप्लीट किया हुआ है, आपको और भी कुछ नहीं करना है। और जितने भी इस तरीके के टेक्स्टेज हैं वो सब ऐसे ही आप लिख सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे आप देखे होंगे मेरा वीडियो में कि यहाँ पे एक हार्ट का पीएनजी था, तो उसको लगाने के लिए यहाँ पे प्लस करेंगे, यहाँ पे एक टेक्स्ट पे जाएंगे और दोस्तों यहाँ पे एक पीएनजी आपको मिल जाता है, हार्ट वाला पीएनजी ले लेते हैं, यहाँ से ओके कर देते हैं। उसके बाद से फिर से आपको सॉरी इस पर क्लिक करना है और सबसे पहले इसको बीचों बीच आप रख देंगे दोस्तों और इसको कुछ इस तरीके से करके थोड़ा छोटा रखेंगे, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा छोटा रख देंगे, यहाँ पे क्लिक करके 18 पीटी पे और इसको थोड़ा इस तरीके से करके बड़ा कर लेना है दोस्तों, देख सकते हैं थोड़ा सा इसको ऐसे करके बड़ा कर लेना है और ये कलर पे जाना है। कलर पे जाने के बाद ये बीच वाला ऑप्शन को क्लिक करके ये ऊपर से नीचे कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे पूरा हार्ट आपका आ जाएगा, ठीक है। अब आपको यहाँ से प्लस कर लेना है और इसको मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाके थोड़ा सा यहाँ पे इसको रख देना है, ठीक है। अब हार्ट जो है वो थोड़ा सा आपको थोड़ा सा जूम कर लेना है, यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके से, ठीक है, हो गया। अब इसी हार्ट पे क्लिक रहेगा, एकदम लास्ट में आ जाएंगे और यहाँ पे लास्ट में आने के बाद आपको सबसे पहले आपको हार्ट पे क्लिक करना है और लास्ट में आने के बाद ये वाला ऑप्शन को चूज़ कर लेना है, ठीक है। अब इसको ब्लिंक करवाने के लिए आपको करना क्या है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक कर लेने के बाद इफेक्ट पे जाना है। उसके बाद से दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है ऐड इफेक्ट, तो ऐड इफेक्ट पे जाना है। और ऐड इफेक्ट पे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे एक पल्स का ऑप्शन मिल जाता है, तो पल्स वाला ऑप्शन को ले लेंगे, वो आपको मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं ये पल्स साइज़ का, ठीक है। पल्स साइज़ पे क्लिक करेंगे, स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक कर लेंगे सबसे, और यहाँ पे आप देखेंगे कि आप जो एकदम कुछ भी नहीं करना है, एकदम छोड़ देंगे तो आपका देखिए ये आ, ये जस्ट सेलेक्ट करने से ही हो जाएगा, ठीक है। अब ये काम आपका कंप्लीट हो गया। कंप्लीट होने के बाद अब आपको इसी अब एक काम करना है, इस फोटो पे क्लिक करना है, इफेक्ट पे जाना है, ऐड इफेक्ट पे जाना है। यहाँ से प्रोड्यूसर पे जाकर दोस्तों ये सिंपल स्टैटिस्फाई को क्लिक करना है, स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे एक प्लस कर देना है, फोटो के एकदम लास्ट में चले आएंगे, यहाँ पे एक प्लस करेंगे और एक्स पे क्लिक करके दोस्तों यहाँ से आपको राइट से लेफ्ट की तरफ आपको बढ़ाना है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं राइट से लेफ्ट की तरफ मैं बढ़ा रहा हूँ और ये साइज पे जाने के बाद साइज को थोड़ा सा आपको इंक्रीज कर देना है दोस्तों। यहाँ पे सॉरी स्केल को नहीं करना है, स्केल आपका वही रहेगा, वन रहेगा, ठीक है। क्या इस साइज को आपको बढ़ा देना है थोड़ा सा, तो आपका जो पार्टिकल्स का जो साइज है वो थोड़ा सा इंक्रीज हो जाएगा, बहुत ही कमाल का लगेगा, ठीक है। अब इसमें एक और मैं ऐड किया था लाइटिंग इफेक्ट, तो लाइटिंग इफेक्ट के लिए आपको उसको लेके आना है। इस, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लाइटिंग इफेक्ट है ऑलरेडी, तो उसको लेके आना है। अब ये देख सकते हैं दोस्तों मैं लाइटिंग इफेक्ट लेके आ गया। इसके बाद थ्री डॉट पे क्लिक करके इसको फिल स्क्रीन करना है, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाके थर्ड वाला ऑप्शन लेके थोड़ा सा इसको जूम कर देना है, ठीक है। अब इसी पे आपको क्लिक करना है, ब्लेंडिंग पे जाना है, लाइटिंग पे जाना है और इसको स्क्रीन कर देना है। बाकी का काम आपका पूरा का पूरा कंप्लीट हो गया है। एक बार मैं वीडियो प्ले करूँ तो कुछ इस तरीके से वीडियो आपका प्ले होगा और देखिए कितना कमाल का लग रहा है, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि आप बहुत ही आसानी से सीख गए होंगे, समझ गए होंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में भी शेयर करेंगे। धन्यवाद दोस्तों, thank you, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, love you all. और इस वीडियो को सेव करने के लिए शेयर वाले ऑप्शन पे जाएंगे, यहाँ से वीडियो पे सिलेक्ट रहेगा, यहाँ से एक्सपोर्ट करेंगे तो वीडियो आपका गैलरी में सेव हो जाएगा दोस्तों।